Friends, welcome to JANI TALKS. तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दोस्तों हमीरपुर बोर्ड के द्वारा जारी एक नोटिफिकेशन के बारे में। तो दोस्तों ये जो नोटिफिकेशन है ये संबंधित है पोस्ट कोड 939 से, यानी कि JOIT का जो जिसका 24 अप्रैल को एग्ज़ाम होने वाला है उससे ये नोटिफिकेशन संबंधित है। और दोस्तों ये जो नोटिफिकेशन जारी करी गई है ये आज ही जारी करी गई है, आप देख सकते हैं 7 अप्रैल 2022 को। और दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा ये जो JOIT post code 939 है इसमें 200 पोस्ट के लिए आवेदन मांगे गए थे। आपके सामने है 200 पोस्ट के लिए आवेदन मांगे गए थे, लेकिन दोस्तों कुछ एक पोस्टें जो हैं वो अब डिक्रीज़ हो गई हैं। तो आपको मैं बताऊंगा कितनी पोस्टें डिक्रीज़ हुई हैं और कहां से ये डिक्रीज़ हुई हैं, कौन सी कैटेगरी की पोस्टें कम हुई हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि उन्हें भी पता लग सके इस इन्फॉर्मेशन का। तो दोस्तों ये जो पोस्टें डिक्रीज़ करी गई हैं ये आपके सामने हैं, ये डिक्रीज़ करी गई हैं। टोटल दोस्तों 4 पोस्ट जो है डिक्रीज़ हुई हैं, अब 196 पोस्ट जो है वो रिमेनिंग रह गई हैं। और दोस्तों ये है डिक्रीज़ करी गई हैं दोस्तों Atal medical and research university HP at Nerchowk Mandi, यानी कि जो Atal medical and research university थी नेरचौक मंडी में, वहाँ से 4 पोस्टों को डिक्रीज़ कर लिया गया है। इनमें से जो 2 पोस्टें हैं दोस्तों वो जनरल की, एक जनरल EWS की और एक SC UR की, ये जो पोस्टें हैं डिक्रीज़ कर ली गई हैं। तो दोस्तों अब जो टोटल पोस्टें रह गई हैं वो रह गई हैं टोटल दोस्तों टोटल पोस्टें रह गई हैं ये रह गई हैं 196, आप देख सकते हैं। और दोस्तों आपके लिए एक महत्वपूर्ण सूचना है, अगर आप joa it 939 post code की तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों जो Pariksha App है वो आपके लिए बेस्ट सीरीज़ लेके आया है। तो दोस्तों काफ़ी स्टूडेंट जो है इसका फ़ायदा उठा चुके हैं और आप भी उठाइए। कूपन कोड जानी 50 यूज़ कर लेना, जिससे आपको 50% का डिस्काउंट मिल जाएगा और आपको 15 से 20 टेस्ट सीरीज़ मिल जाएंगी, जिससे दोस्तों आप अपने आप को एनालाइज कर पाएंगे कि आपकी जो तैयारी है कैसी चली है या फिर कितनी हुई है और आपको कौन सी सेक्शन में इंप्रूवमेंट करने की आवश्यकता है। इसके साथ ही दोस्तों आपको स्पेशल 5 स्पेशल कंप्यूटर टेस्ट भी मिल जाएंगे, जिससे आपको कंप्यूटर सेक्शन में और हेल्प हो जाएगी। तो दोस्तों जाइए, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, वहां से आप डाउनलोड कर लेना Pariksha App को। और चलते हैं वीडियो की ओर। तो दोस्तों मैंने आपको बता दिया है जो पोस्टें थी वो 4 पोस्टें डिक्रीज़ हुई हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं 196 रिमेनिंग रह गई हैं 200 में से। और ये जो पोस्टें डिक्रीज़ हुई हैं ये जनरल की 2 कम हुई हैं, जनरल EWS की और एक SC open की कम हुई हैं, तो आप देख लेना। तो दोस्तों यही था आज की वीडियो में। Thanks for watching, God bless you all.